हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 13 अक्टूबर 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 13 अक्टूबर 2023 के Daily Current Affairs के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा मोबाइल एप्लीकेशन और प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी उत्तराखंड। तो हाल ही में उत्तराखंड राज्य सरकार ने युवा मोबाइल एप्लीकेशन और प्रयाग पोर्टल को लॉन्च किया है। इस अभिनव ऐप का प्राथमिक उद्देश्य राज्य के बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार के अवसरों के बारे में बहुमूल्य जानकारी प्रदान करना है। अब उत्तराखंड जो राज्य है इसकी दो राजधानियां हैं, एक है देहरादून और दूसरी है गैरसैंण। अब देहरादून जो राजधानी है वो सर्दियों के लिए है और गैरसैंण जो राजधानी है वो गर्मियों के लिए है। उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी और यहाँ के राज्यपाल कौन हैं? गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगीत निर्देशक को 2022-23 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान से सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तम सिंह। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं उत्तम सिंह और इन्हीं को 2022-23 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस राज्य के नागापट्टिनम से श्रीलंका के जाफना में कांगेसंथुराई बंदरगाह तक नौका सेवा शुरू की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। तो अपने देश भारत ने तमिलनाडु राज्य के नागापट्टिनम से श्रीलंका के जाफना में कांकेसंथुराई बंदरगाह तक नौका सेवा शुरू की है।
यह सेवा भारत और श्रीलंका के लोगों को जाफना और तमिलनाडु की कम लागत वाली यात्रा करने का एक उत्कृष्ट अवसर प्रदान करेगी। अब तमिलनाडु जो राज्य है, इसकी राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और यहाँ के राज्यपाल हैं R N Ravi. Next question है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित नई पुस्तक the book of life my dance with Buddha for success launch की गई है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए विवेक अग्निहोत्री। तो विवेक अग्निहोत्री जी के द्वारा लिखित नई पुस्तक the book of life my dance with Buddha for success launch की गई है। द कश्मीर फाइल्स के निदेशक विवेक अग्निहोत्री ने लखनऊ में अपनी नवीनतम पुस्तक the book of life my dance with Buddha for success launch की है। उन्होंने 2023 में एक medical drama film the vaccine war का भी निर्देशन किया और जिस पुस्तक पर फिल्म आधारित है उसके लेखक डॉक्टर बलराम भार्गव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता को 25वें राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान 2022-23 से सम्मानित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी धर्मेंद्र देओल। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता धर्मेंद्र देओल और इन्हीं को 25वें राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान 2022-23 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पशुपालन और डेयरी विभाग ने किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी झारखंड। तो हाल ही में पशुपालन और डेयरी विभाग ने झारखंड राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम का अनावरण किया है। पशुपालन और डेयरी विभाग भारत सरकार ने हाल ही में झारखंड राज्य में ए हेल्प पशुधन उत्पाद के स्वास्थ्य और विस्तार के लिए मान्यता प्राप्त एजेंट कार्यक्रम का अनावरण किया। इस लॉन्च कार्यक्रम में राज्य के पशुधन क्षेत्र में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका और पशुपालन के परिदृश्य को बदलने के लिए इस नई पहल की क्षमता पर प्रकाश डाला गया है। अब झारखंड जो राज्य है, इसकी राजधानी रांची है। मुख्यमंत्री हैं झारखंड के हेमंत सोरेन और राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वनडे विश्व कप के इतिहास में किस टीम ने सबसे बड़े रन चेज का रिकॉर्ड बनाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी पाकिस्तान। तो हाल ही में वनडे विश्व कप के इतिहास में पाकिस्तान देश की टीम ने सबसे बड़े रन चेज का रिकॉर्ड बनाया है।
भारत में आयोजित हो रहे विश्व कप 2023 के आठवें मैच में पाकिस्तान ने श्रीलंका को छः विकेट से हराया और इसके साथ ही पाकिस्तान ने विश्व कप में सर्वोच्च रन चेज का रिकॉर्ड भी बनाया। अब पाकिस्तान जो देश है, इसकी राजधानी है इस्लामाबाद। पाकिस्तान के पाकिस्तान की मुद्रा है पाकिस्तानी रुपया और पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं आरिफ अल्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज के मध्ययुगीन हथियार वाघ नख को भारत लाने के लिए किससे समझौता किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, ब्रिटेन। तो हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज के मध्ययुगीन हथियार वाघ नख को भारत लाने के लिए ब्रिटेन के साथ समझौता किया गया है। महाराष्ट्र के सांस्कृतिक कार्य मंत्रालय ने छत्रपति शिवाजी महाराज के अस्त्र वाघ नख को राज्य में वापस लाने के लिए लंदन के विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। इस समझौता ज्ञापन के अनुसार प्राचीन हथियार को तीन वर्ष की अवधि के लिए ऋणात्मक आधार पर महाराष्ट्र सरकार को सौंपा जाएगा। अब ब्रिटेन जो देश है, इसकी राजधानी क्या है? लंदन। ब्रिटेन की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग और ब्रिटेन देश के प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे association of mutual fund in India के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, नवनीत मुनोत। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये है नवनीत मुनोत और इन्हीं को association of mutual fund in India के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। Association of mutual fund in India ने हाल ही में बोर्ड की बैठक के दौरान H D F C asset management के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ नवनीत मुनोत को चेयरमैन के रूप में चुना है और वह Aditya Birla Sun Life asset management company के प्रबंध निदेशक ए बाला सुब्रमण्यम का स्थान लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और तंजानिया देश ने रक्षा सहयोग के लिए कितने वर्षों का रोड मैप तैयार किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, पाँच साल। तो हाल ही में अपने देश भारत और तंजानिया देश ने रक्षा सहयोग के लिए पाँच वर्षों का रोड मैप तैयार किया है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और तंजानिया की राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन के बीच नई दिल्ली में हुई बातचीत के दौरान यह निर्णय लिया गया है। और ये तंजानिया की जो राष्ट्रपति हैं सामिया सुलुहू हसन, ये तंजानिया देश की पहली महिला राष्ट्रपति हैं।
हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने किस जिले में स्वतंत्रता सेनानी राजा राव राम बख्शी की प्रतिमा का अनावरण किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए उन्नाव। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने उन्नाव जिले में स्वतंत्र सेनानी राजा राव राम बख्शी की प्रतिमा का अनावरण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट विश्व कप में सबसे ज़्यादा शतक लगाने का रिकॉर्ड किसके नाम पर है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए रोहित शर्मा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं भारतीय क्रिकेटर रोहित शर्मा और इन्हीं के नाम पर विश्व कप में सबसे ज़्यादा शतक लगाने का रिकॉर्ड है। क्रिकेटर रोहित शर्मा के विश्व कप में सात शतक पूरे हो चुके हैं और उन्होंने सचिन तेंदुलकर के छः शतक के रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी रोहित शर्मा। तो विश्व क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज रोहित शर्मा बन गए हैं और इस मामले में दूसरा स्थान क्रिस गेल का है, जिनके पाँच सौ तिरपन छक्के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रो कबड्डी लीग की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए पवन सहरावत। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं पवन सहरावत और यही प्रो कबड्डी लीग की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं। पवन सहरावत को तेलुगु टाइटंस ने दो दशमलव छः एक करोड़ रुपए में खरीदा है और सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी ईरान के मोहम्मद रेजा शादलुई चियान ने नीलामी में सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी बने और उन्हें पुनेरी पलटन ने दो दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए में खरीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोलियम मंत्री ने किस स्थान पर छब्बीसवीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी बैठक का उद्घाटन किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी भारत मंडपम। तो पेट्रोलियम मंत्री ने नई दिल्ली में भारत मंडपम में छब्बीसवीं ऊर्जा प्रौद्योगिकी बैठक का उद्घाटन किया है। अब कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू की है। इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए असम। तो असम राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना शुरू की है और इस क्वेश्चन का आंसर लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही बताया था।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस कार कंपनी ने 2024 तक डीजल कारों का उत्पादन बंद करने का निर्णय लिया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।